दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSEADDA में। उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों की trading बहुत ही अच्छी चल रही होगी। जिस तरीके से सारे stocks अपने टारगेट को अचीव कर रहे हैं और उसके बाद भी बोनस प्रॉफिट दे रहे हैं, तो उम्मीद यही है कि आप सभी लोग अच्छे से trading कर रहे होंगे और प्रॉफिट में होंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस वीडियो को और एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी intraday ट्रेड का और देखते हैं आज का जो हमारा दो स्टॉक थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, चार्ट लगा हुआ है IEX यानी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज। दोस्तों, इस स्टॉक ने उम्मीद से बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया और बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दिया। आपको इस स्टॉक में बाय करने का मौका मिला होगा। इसको बाय करने के लिए कहा था मैंने 710 पर और पहला टारगेट 715 और दूसरा टारगेट 720 था। अब जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये ओपन हुआ था 726 पर और इसने हाई मारा सात सौ अट्ठानबे पॉइंट सात का। दोस्तों, इसमें ग्यारह पॉइंट नौ सात परसेंट का जंप देखने को मिला और इस तरीके से इसने हाई मारा सात सौ अट्ठानबे पॉइंट सात का। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने इसे बाय किया होगा 710 के ऊपर और अगर दूसरे टारगेट पर भी प्रॉफिट बुक किया होगा तो 10 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ होगा, उसमें भी बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। लेकिन जैसा कि मैं आपको कहता हूं, चार्ट को देखिए, टारगेट टू के कंप्लीट हो जाने के बाद तो आप आगे के लिए वेट करते रहिए अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हुए। आपको स्टॉप लॉस को ऐसे ट्रेल करना है, मान लीजिए कि आपने 720 का टारगेट अचीव हो गया है, उसके बाद आप अपने स्टॉप लॉस को लगा दीजिए 720 पर और तीन रुपये का आगे के लिए वेट करिए। यानी कि ये जब 724, 725 पहुंच जाए तो आपको अपने स्टॉप लॉस को 723 पे सेट कर देना है और फिर आगे के लिए वेट करना है। फिर जब ये 725 क्रॉस कर जाए तो आप अपने स्टॉप लॉस को 723 से हटाकर 725 सेट कर दीजिए और जब ये 725 को क्रॉस कर जाए यानी 730, 750 पहुंच जाए तो आप अपने स्टॉप लॉस को ऐसे ही बढ़ाते जाइए। यानी कि एक बार टारगेट अचीव हो जाने के बाद आपको लॉस में नहीं जाना है, आपको प्रॉफिट में ही रहना है। एक्स्ट्रा प्रॉफिट भले ही ना मिले लेकिन टारगेट टू तक का प्रॉफिट तो 100% मिलना ही चाहिए अगर टारगेट टू अचीव होता है। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने रूल को फॉलो करते हुए अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल किया होगा और बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा। अगर प्रॉफिट हुआ है तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट जरूर करें दोस्तों, बहुत ही अच्छा लगेगा मुझे। अब एनालिसिस कर लेते हैं दूसरी ट्रेड का। आज का हमारा दूसरा स्टॉक था बंधन बैंक। इसमें आपको शॉर्ट सेल करने का मौका मिला होगा। इसे शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था मैंने 340 पर और मिनिमम टारगेट था इसका 336 का। अब जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसने लो मारा है दस का, यानी टारगेट था तीन सौ छत्तीस का और इसने लो मारा तीन सौ चौबीस पॉइंट दस का। इस तरीके से इस स्टॉक ने भी अपने टारगेट से ज़्यादा प्रॉफिट दिया। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने इसमें अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। अब चलिए देख लेते हैं कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है मैंने, यानी कि कल हम किस स्टॉक में ट्रेड डालने वाले हैं। दोस्तों कल का हमारा स्टॉक एमसीएक्स है। एक ये बड़ा स्टॉक है दोस्तों, यानी थोड़ा अमाउंट इसका बड़ा होगा इस स्टॉक का। अगर आप लोग इस स्टॉक में ट्रेड नहीं डालना चाहते हैं तो इसके थोड़ी देर बाद मैं एक शॉर्ट वीडियो अपलोड करूंगा, वो छोटा स्टॉक होगा यानी कम पैसे का होगा, आप उसमें अपनी पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन इसने आज बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दिया है और बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिली है इस स्टॉक में। तो उम्मीद यही करता हूं कि कल भी ऐसी ही रैली इस स्टॉक में देखने को मिलेगी, इसीलिए मैंने आज ये स्टॉक दिया है। और कल अगर ये अपने इस रेजिस्टेंस को क्रॉस करता है, यानी कि जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यहाँ पे 2045 पर, तो निश्चित तौर पर ही ये बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दे के जाएगा ऊपर की तरफ। तो अब चलिए देख लेते हैं एमसीएक्स को आप किन पॉइंट पर बाय करेंगे और किन पॉइंट पर शॉर्ट सेल करेंगे। एमसीएक्स को आप बाय कर सकते हैं 2045 पर और मिनिमम टारगेट रहेगा दो हज़ार उनसठ का। यही अगर नीचे गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं 2019 पर और आपका मिनिमम टारगेट रहेगा 2005 का। दोस्तों जैसा कि मैं आपको हर बार बताता हूं, आप इस रूल को ज़रूर लगाइए, चार्ट को देखिए। अगर आपको चार्ट अलाउ कर रहा है यानी कैंडल बनी बन बढ़ रही है और वॉल्यूम है बाइंग में या सेलिंग में, तो आप आगे के लिए वेट करिए। मिनिमम टारगेट को स्टॉप लॉस में लगाकर आप आगे के लिए वेट करिए। जैसा कि आज आईईएक्स में हुआ, उसने अपने टारगेट से कहीं ज़्यादा प्रॉफिट दिया। जिन लोगों ने भी अपना टारगेट बुक कर लिया होगा 720 पर, और उन्होंने जब अगर बाद में देखा होगा या फिर अब जब दोबारा देखेंगे तो वो लोग कहेंगे काश मैंने वेट किया होता आगे के लिए। तो स्टॉप लॉस को लगाने के बाद वेट करिए दोस्तों। आपका टारगेट अचीव हो जाने के बाद आप स्टॉप लॉस में लगा दीजिए अपने मिनिमम टारगेट को या टारगेट टू को, और उसके बाद निश्चित होकर जब तक ग्रीन कैंडल बनती रहे तब तक वेट करते रहिए। जैसे ही आपको फाइव मिनट में रेड कैंडल बनना शुरू शुरू हो तो आप शॉर्ट सेल कर सकते हैं। दोस्तों एक बार फिर से सुन लीजिए, एमसीएक्स को आप बाय कर सकते हैं 2045 पर, मिनिमम टारगेट दो हज़ार उनसठ का। इसे आप शॉर्ट सेल कर सकते हैं 2019 पर और मिनिमम टारगेट 2005 का। और दोस्तों मैं उन लोगों से कहना चाहता हूं या फिर अपने उन भाइयों से कहना चाहता हूं जो लोग लोगों ने अभी नई intraday trading शुरू की, जिन्होंने अभी स्टॉक मार्केट में नए नए आए, तो आप लोग कृपया करके पेशेंस के साथ ट्रेड डालिए, बहुत ही ज़्यादा जल्दबाजी मत करिए। और मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं, जिन्होंने अभी जल्द ही स्टॉक मार्केट में कदम रखा है और intraday शुरू कर दिया, दोस्तों एक ये बहुत ही खतरनाक स्टेप है। लेकिन अगर आप intraday करना चाहते हैं, एकदम बिगनर हैं, तो आपको सिर्फ एक रूल लेकर चलना है, टारगेट वन पर प्रॉफिट बुक करके बाहर जाना है। इस चीज़ को दिमाग में रखिए। ज़्यादातर कोशिश यही करिए, टारगेट वन पर आप स्टॉक को बाय करिए और टारगेट वन को डाल दीजिए और बहुत ही जल्दी वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, आप बाहर निकल जाइए। और उसके बाद आप अपने चार्ट को एनालिसिस करते रहिए। आप डमी ट्रेड कर सकते हैं, एकदम वो भी ऐसे ही होती है, उसमें आपका रियल कैश नहीं होता है, तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। intraday के लिए दोस्तों और फ्यूचर ऑप्शन, इन सब के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए। अगर आप बिगनर हैं तो कृपया करके शुरुआत में ही ज़्यादा प्रॉफिट बुक करने की प्रैक्टिस ना करें, यानी आदत ना डालें। दोस्तों ऐसा हो सकता है कि किसी दिन आपको अच्छा प्रॉफिट हो जाए और अगले ही दिन आपको उससे कहीं ज़्यादा लॉस हो जाए। अगर आप बिगनर हैं तो अपने लॉस को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे जल्दी, आप उतनी जल्दी ट्रेड से एग्जिट नहीं हो पाएंगे, आप नहीं समझ पाएंगे इतनी जल्दी चार्ट को। तो कोशिश यही करिए कि पहले प्रैक्टिस करते रहिए, दो महीना तीन महीना। आप कभी भी देखिए दोस्तों, कोई भी नया बिजनेस जो शुरू करता है शुरुआत में उसको प्रॉफिट नहीं होता है। पहले साल भर, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना, छः महीना, आठ महीना वो अपनी सिर्फ कॉस्ट निकाला करता है उस बिजनेस से। फिर साल दो साल बाद, छः महीने बाद वो उस बिजनेस से अच्छा पैसा कमाने लगता है। वो इसलिए होता है कि वो उस बिजनेस में टाइम देता है, वो वो उस बिजनेस को सीखता है। तो ये भी एक आपको प्रोसेस है, इसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, आपको टाइम देना पड़ेगा शेयर मार्केट में, और उसके बाद ही आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं। अगर आप बिगनर हैं, आपके पास 20 से पच्चीस हज़ार यानी दस हज़ार प्लस कैपिटल है, तो आप स्विंग में फोकस करिए, वो ज़्यादा सेफ साइड होती है और आप इन्वेस्टमेंट की तरफ भी देख सकते हैं। यानी जो छोटे स्टॉक्स होते हैं उनको दो महीना चार महीना के लिए टारगेट लेकर ले लीजिए और प्रॉफिट बुक करके उनसे बाहर निकलिए। पर intraday के लिए आपको प्रैक्टिस करनी है, तो थोड़े सी क्वांटिटी लीजिए और प्रैक्टिस करिए। जब आपकी प्रैक्टिस हो जाए लगातार एक महीना या दो महीना या तीन महीना, तो फिर आप अच्छे से ट्रेड करिए और अपनी क्वांटिटी में एक एक जीरो करके ऐड करते जाइए। पहले दोस्तों मैं पचास क्वांटिटी में ट्रेड करता था, उसके बाद सौ क्वांटिटी, अब उसके बाद दो सौ, तीन सौ। तो ये आपको प्रोसेस रखना है, क्वांटिटी को बढ़ाना है, लेकिन शुरुआत में ही आपको सीधे दस हज़ार की यानी कि पचास हज़ार रुपये की ट्रेड नहीं डालनी है। शुरुआत में कोशिश करिए बीस से पच्चीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये की ट्रेड डालकर थोड़ा सा प्रॉफिट लेकर बाहर हो जाइए। पहले सीखने पे फोकस करिए और अगर आप एक बार सीख गए तो दोस्तों निश्चित तौर पर ही बहुत ही अच्छा पैसा कमा सकते हैं आप स्टॉक मार्केट से। लेकिन अगर आपने सीखने पर ध्यान नहीं दिया और आपने सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने पर ध्यान दिया तो प्रोसेस यही होगा कि अगर आपका जब अच्छे से लॉस होगा तो आपको अपनी स्टॉक मार्केट बंद करके बाहर जाना पड़ेगा। और यकीन मानिए इससे किसी का लॉस नहीं होगा। आप स्टॉक मार्केट से बाहर जाते हैं लॉस के बाद तो सिर्फ और सिर्फ उसमें आपका लॉस होगा, आपका पैसा डूबेगा, ना BSE का डूबेगा, ना NSE का डूबेगा, ना किसी कंपनी का डूबेगा, ना मेरा डूबेगा, ना किसी और का। लॉस वो सिर्फ आपका होगा कि आपका स्टॉक मार्केट छोड़कर चले गए और फ्यूचर में आप दोबारा हिम्मत नहीं करेंगे स्टॉक मार्केट में आने की। बहुत ही कम लोग होते हैं जो लॉस के बाद भी स्टॉक मार्केट में दोबारा रिटर्न मारते हैं और उसके बाद वो सीखते हैं और बहुत ही अच्छा पैसा कमाते हैं आगे चलकर। तो कोशिश यही करिए, पहले सीखिए हफ्ते भर, महीने भर, एक महीना, दो महीना, और उसके बाद क्वांटिटी बढ़ाना शुरू करिए intraday में। और सेफ साइड खेलना है तो टारगेट वन को बुक करके आप बाहर हो जाइए और उसके बाद आप चार्ट देखिए, डमी ट्रेड करिए, पेपर ट्रेड करिए। हो सकता है दोस्तों वीडियो लंबा हो गया होगा, इसके लिए माफ़ी मांगता हूँ, लेकिन ये बातें बताना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों कल फिर मुलाकात होगी इसी समय पर, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, अगर अभी तक किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो अच्छा लगता हो या आपका कुछ प्रॉफिट हो रहा है तो लाइक कर दिया करिए, कमेंट कर दिया करिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।